हेलो, हाय, आदाब, नमस्कार सम्मानित साथियों, welcome to YouTube channel TETPOINT. आज हम डिस्कशन करने जा रहे हैं महंगाई भत्ता अर्थात DA. केंद्रीय कर्मचारियों को जल्द मिलेगी बड़ी खुशखबरी, इतना बढ़ सकता है महंगाई भत्ता, जानिए क्या है डिटेल्स। आज हम इसी पर डिस्कशन करने जा रहे हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन आपको सर्वप्रथम प्राप्त हो सके, और शेयर भी करें। शेयर करने से ज्ञान घटता नहीं, ज्ञान बढ़ता है। साथ ही यदि आप हमारे YouTube Channel के व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के लिंक के माध्यम से जुड़ सकते हैं। तो चलते हैं आज की वीडियो के शीर्षक की तरफ। केंद्र सरकार के कर्मचारियों को जल्दी बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। खबर है कि सरकार महंगाई भत्ते DA में तीन प्रतिशत की बढ़ोतरी की घोषणा कर सकती है। हिंदुस्तान टाइम्स की एक रिपोर्ट के अनुसार इस बार अगली कैबिनेट बैठक में फाइनल निर्णय लिया जाएगा और फिर इकतीस अक्टूबर को होने वाली दिवाली समारोह के आसपास आधिकारिक घोषणा की उम्मीद है। वहीं अलग-अलग मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक केंद्र सरकार मिड अक्टूबर में घोषणा कर सकती है। हालांकि DA बढ़ोतरी के बारे में कोई आधिकारिक डिटेल्स अभी तक सामने नहीं आई है। वर्तमान में महंगाई भत्ता अर्थात DA पचास प्रतिशत है। हालांकि अब अगर सरकार DA में तीन प्रतिशत बढ़ोतरी करती है तो नई दर एक जुलाई दो हज़ार चौबीस से बढ़कर तिरपन प्रतिशत हो सकती है। इस बदलाव से एक करोड़ से अधिक केंद्र सरकार के कर्मचारियों और पेंशन भोगियों को लाभ होने की उम्मीद है। सरकार को जुलाई, अगस्त, सितंबर के लिए बकाया भी प्राप्त होगा। पिछले साल सरकार ने त्योहारी सीजन से पहले DA में बढ़ोतरी की घोषणा की थी। इस साल हिमाचल प्रदेश सरकार ने दशहरे से ठीक पहले चार प्रतिशत DA बढ़ोतरी का ऐलान किया है। इस बदलाव से राज्य में अठारह हजार एक लाख अस्सी हजार कर्मचारियों को और एक लाख सत्तर हजार पेंशन भोगियों को लाभ होने का अनुमान है। केंद्र सरकार आमतौर पर कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के लिए महंगाई भत्ता DA और महंगाई राहत साल में दो बार जनवरी और जुलाई में बढ़ाता है, जिसकी घोषणाएं आमतौर पर मार्च और अक्टूबर की शुरुआत में होती है। तो यदि आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। थैंक्स।